हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार सभी को। मैं Chef Ashok स्वागत करता हूं आपका आपके अपने YouTube channel cooking with chef Ashok.
तो आज मैं आपको बताऊंगा होटल और रेस्टोरेंट में इतनी tasty fish curry कैसे बनाई जाती है। मुझे बहुत दिनों से बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि फ़िश करी की रेसिपी भी अपलोड करें जो होटल और रेस्टोरेंट में बनाई जाती है। तो आप एक बार इस रेसिपी को घर में बना के देखिए, सही में होटल और रेस्टोरेंट वाला टेस्ट ही आएगा आपकी फ़िश करी में। तो वीडियो को आपने पूरा देखना है। तो चलिए फ्रेंड्स, जल्दी से रेसिपी शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने बोनलेस फिश ली है, दो सौ ग्राम बोनलेस फिश है। आप विद बोन फिश का यूज़ भी कर सकते हैं। तो ये देखिए, फ़िश को आपने ना छोटे छोटे पीसीज में कटवा लेना है या काट लेना है। सबसे पहले इसकी मैरिनेशन करेंगे, नमक डालेंगे इसमें, थोड़ा सा नमक डाला है, हल्दी पाउडर डालेंगे और साथ में आपने इसमें लाल मिर्ची पाउडर डाल देना है। तो ये मसाले आपने इसमें थोड़े थोड़े डालने हैं और साथ में आपने इसमें लेमन जूस डालना है। लेमन जूस आपने ज़रूर डालना है। लेमन जूस से फ़िश के अंदर जो स्मेल होती है ना वो ख़त्म हो जाती है। और अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देते हैं इसमें। तो यहाँ पे मैंने दो छोटे चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया है। साथ में आपने इसमें एक छोटा चम्मच बेसन डाल देना है ताकि जब इसको हम फ्राई करें तो अच्छी वाइंडिंग आए इसके ऊपर। और थोड़ा सा इसमें कॉर्नफ्लावर डालेंगे, बिल्कुल थोड़ा सा डालना है कॉर्नफ्लावर। अगर आपके पास है तो डालिए, नहीं तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। आप बेसन से भी इसको शैलो फ्राई कर सकते हैं। तो फिश को देखिए अच्छे से यहाँ पे मैंने मैरिनेट कर लिया है, अच्छे से मिक्स कर लिया मिर्च मसालों के साथ। अब इसके बाद हम इसकी ग्रेवी बना लेते हैं। इसको मैरिनेशन के अंदर छोड़ देते हैं पंद्रह से बीस मिनट तक। दो प्याज और दो टमाटर लिए ग्रेवी बनाने के लिए। तो प्याज को आपने स्लाइस काट लेना है। देखिए एकदम फाइन स्लाइस काटना है क्योंकि प्याज को हम फ्राई करेंगे तो एकदम फाइन स्लाइस काटेंगे ना, प्याज अच्छे से फ्राई हो जाता है। तो इस तरह से देखिए आपने प्याज को स्लाइस काटना है और टमाटरों की आपने प्यूरी कर लेनी है। अब एक कढ़ाई में आपने ऑयल को गर्म कर लेना है और स्पाइडर लेना है। जो प्याज हमने स्लाइस काट के रखा है ना, स्पाइडर के अंदर डाल के उसको ऑयल में फ्राई करने के लिए डाल देना है। कभी भी प्याज को डायरेक्ट ऑयल में फ्राई करने के लिए नहीं डालना चाहिए, नहीं तो ऑयल का टेम्परेचर ज़्यादा होता है ना कई बार, तो ऑयल पूरा कढ़ाई से बाहर निकल जाता है। इसके बाद अपने प्याज को मीडियम टू हाई फ्लेम में गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है। तो ये देखिए प्याज में अच्छा कलर आ चुका है। तो यहाँ पे अपने गैस की फ्लेम एकदम लो कर देनी है ताकि प्याज जले ना। और निकालने के बाद आपने प्याज में से अच्छे से ऑयल निकलने देना है। देखिए, और प्याज को आपने किसी पेपर या नैपकिन पेपर पे रख देना है। और थोड़े से यहाँ पे मैंने काजू लिए हैं, आठ से दस आपने काजू लेने हैं और उनको भी एकदम लो फ्लेम में फ्राई कर लेना है क्योंकि ऑयल का टेम्परेचर अगर थोड़ा भी ज़्यादा होगा तो काजू एकदम से जल जाते हैं। तो ये देखिए आप देख सकते हैं ऐसा कलर आने तक आपने काजू को फ्राई करना है। अब इसके बाद एक ग्राइंडर का जार लेना है और प्याज को और काजू को आपने ग्राइंड करना है। तो देखिए प्याज और काजू मैंने इकट्ठे डाल दिए ग्राइंड करने के लिए। साथ में आपने इसमें आधा सूप बॉल पानी डाल देना है ताकि एकदम अच्छे से ग्राइंड हो जाए। अगर पानी डालने की ज़रूरत और पड़ेगी तो थोड़ा सा पानी डाल सकते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने एकदम फाइन पेस्ट बना लिया इसका। अब एक पैन लेंगे और उसमें दो बड़े चम्मच ऑयल डालेंगे। ऑयल जैसे हल्का सा हीट हो जाए तो जो हमने फ़िश मैरिनेट करके रखी थी ना, उसको हमने शैलो फ्राई करना है। तो ये देखिए आपने सारे जो पीसेस हैं फ़िश के वो डाल देने हैं, उतने पीसेस डालने जितने पैन के अंदर अच्छे से आ जाएँ।
तो आराम से आपने शैलो फ्राई कर लेना है फ़िश को। गैस की फ्लेम आपने यहाँ पे मीडियम रखनी है। हाई फ्लेम में अगर फ़िश को फ्राई करेंगे तो फ़िश आपकी एकदम से जल जाएगी और अच्छे से पकेगी नहीं यहाँ पे। और बीच बीच में आपने फ़िश को चेक करते रहना है ताकि फ़िश जो पैन के नीचे चिपके ना। जैसे एक साइड में अच्छा कलर आना शुरू हो जाए तो आपने फ़िश को पलटी कर देना है। तो ये देखिए आप देख सकते हैं कोटिंग कितनी अच्छी हुई है फ़िश के ऊपर। तो इस तरह से आप फ़िश को ना फ्राई करेंगे तो आपकी फ़िश टूटेगी भी नहीं और नीचे से जलेगी भी नहीं और अच्छे से पक भी जाएगी। अब दूसरी साइड से भी आपने फ़िश को ऐसे पकने देना है और पैन को आपने ऊपर से कवर कर देना है और मीडियम फ्लेम में आपने दो मिनट तक फ़िश को पकने देना है। कवर करके जो फ़िश है ना वो जल्दी पक जाती है। तो ये देखिए अच्छे से हमारी जो फ़िश है वो पक चुकी है, दोनों साइड में बढ़िया कलर आ चुका है। तो इस तरह से आपने फ़िश को ना अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। पहले पूरा फ्राई कर लेंगे, कच्ची नहीं रहनी चाहिए क्योंकि इसको हम ग्रेवी के अंदर ज़्यादा नहीं पकाएंगे। बोनलेस फिश है, अगर इसको ग्रेवी के अंदर ज़्यादा पकाएंगे ना तो ये टूट जाती है। तो ये देखिए ये कलर आने तक आपने फ़िश को फ्राई करना है। आप चाहें तो इसको ऐसे भी खा सकते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त बन के फ़िश हमारी फ्राई तैयार हो चुकी है। अब इसके लिए हम ग्रेवी बनाएंगे। तो एक पैन लेंगे और उसके अंदर ऑयल डालेंगे। वही दो चम्मच मैंने यहाँ पे बड़े चम्मच ऑयल डाला है। ऑयल जैसे हल्का हीट हो जाए एक तेज पत्ता डालेंगे, एक दालचीनी, साथ में आपने इसमें बड़ी इलायची डालनी है एक, और दो छोटी इलायची ऐड करेंगे इसमें, और एक से दो इसमें लौंग डाल दीजिए। अब मसालों को आपने हल्का सा तिड़कने देना है। साथ में आपने इसमें आधा छोटा चम्मच साबुत जीरा डाल देना है। आप चाहें तो इसमें थोड़े से सरसों के बीज भी डाल सकते हैं। एक बड़ा चम्मच इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे और पेस्ट को आपने मीडियम फ्लेम में अच्छे से पका लेना है। तब तक पकाना है जब तक पेस्ट में अच्छे से कलर ना आ जाए। तो ये देखिए अदरक लहसुन का जो पेस्ट है यहाँ पे अच्छे से पक चुका है। अब इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो आधा छोटा चम्मच इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे और आधा छोटा चम्मच इसमें लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे। तीखा आप अपने टेस्ट के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब हल्दी और मिर्ची को आपने हल्का सा पका लेना है और गैस की फ्लेम यहाँ पे एकदम लो रखनी है, नहीं तो हल्दी और मिर्ची एकदम से जल जाते हैं। फिर हम इसमें पिसे हुए टमाटर डाल देंगे और टमाटरों के साथ में आपने नमक डाल देना है। तो आधा छोटा चम्मच यहाँ पे मैंने नमक डाल दिया है। अब टमाटरों को आपने अच्छे से तड़के के साथ मिक्स कर लेना है और टमाटरों को आपने तब तक पकाना है जब तक टमाटर अच्छे से ऑयल ना छोड़ दें, तभी टमाटरों का जो कच्चा टेस्ट है वो ख़त्म हो पाता है। तो देखिए टमाटर अच्छे से पक चुके हैं, ऑयल छोड़ दिए। अब इसमें बाकी बचे हुए मसाले डाल देंगे। आधा छोटा चम्मच यहाँ पे मैंने धनिया पाउडर डाल दिया है और थोड़ा सा इसमें जीरा पाउडर डालेंगे। बाकी यहाँ पे मैंने बारीक कटी हुई हरी मिर्ची डाली है। हरी मिर्च यहाँ पे मैंने दो डाली है क्योंकि फ़िश की जो ग्रेवी है ना थोड़ी चटपटी होनी चाहिए खाने में, तभी टेस्ट आता है अच्छा ग्रेवी में। तो ये देखिए मसालों को भी मैंने टमाटरों के साथ अच्छे से पका लिया है। अब इसके अंदर वो काजू और वो प्याज का जो पेस्ट बना के रखा था ना वो डाल देना है और प्याज और काजू के पेस्ट को भी आपने तड़के के साथ अच्छे से मिक्स कर लेना है। और एक बात पानी नहीं डालना भी आपने यहाँ पे, क्योंकि काजू और प्याज का जो पेस्ट है ना उसको पकाना बहुत ही ज़रूरी होता है, तभी इसमें अच्छा टेस्ट आता है, नहीं तो ये कड़वा सा टेस्ट रहता है। तो ऊपर से कवर कर दीजिए और तीन से चार मिनट तक लो फ्लेम में इसको आराम से पकने देना है। तो चार मिनट यहाँ पे हो चुके हैं देखिए, और ग्रेवी ने अच्छे से ऑयल छोड़ दिया है। तो ऐसा ऑयल छोड़ने तक आपने ग्रेवी को अच्छे से पकाना है यहाँ पे।
और एक बार तीन से चार मिनट तक आप इसको कवर करके पकाएंगे ना तो बीच बीच में आपने इसमें पलटा भी चलाते रहना है ताकि ये नीचे से जले ना। तो ऐसे आपने इस पेस्ट को पकाना है यहाँ पे। फिर इसमें पानी डाल देना है। तो पानी कौन सा डालना है, गर्म पानी डालिएगा। गर्म पानी डालने से टेस्ट ख़राब नहीं होता है ग्रेवी का। और अच्छे से मिक्स कर लेना है इसके बाद। अब फ़िश की ग्रेवी अगर आप पतली बनाना चाहते हैं तो इसको आप पतली ग्रेवी में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। पानी की क्वांटिटी आप थोड़ी सी ज़्यादा डाल सकते हैं। तो ये देखिए थोड़ा सा पानी यहाँ पे मैंने और डाल दिया है, क्योंकि जब हम इसमें फ़िश डालेंगे ना, फ़िश भी ग्रेवी को सोक करती है। तो थोड़ा सा पानी आपने ज़्यादा ही डालना है, नहीं तो फ़िश मसाला बन जाएगा अगर आप ज़्यादा थिक ग्रेवी बनाएंगे। तो ये देखिए ग्रेवी में यहाँ पे अच्छे से बॉयल आ चुका है। अब इसके बाद आपने इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालना है। तो थोड़ा सा फ्रेश बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल दिया इसमें मैंने, और थोड़ा सा Garam Masala Powder डालेंगे। और साथ में अपने रोस्टेड कसूरी मेथी डालना चाहें तो डाल सकते हैं, नहीं तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। तो ये हमारी फ़िश करी की जो ग्रेवी है वो बनके तैयार हो चुकी है। आप इसको Fish Korma ही बोल सकते हैं, क्योंकि कोरमे जैसी हमने ये ग्रेवी बना के तैयार की है। अब इसमें हमने जो शैलो फ्राई फिश करके रखी थी वो डाल देनी है। तो ये देखिए पाँच से छः पीस यहाँ पे मैंने फ़िश के फ्राई किए थे, वो सारे डाल दिए ग्रेवी के अंदर। अब फ़िश को अपने ग्रेवी के साथ अच्छे से मिला लेना है और गैस की जो फ्लेम है यहाँ पे एकदम लो रखनी है और एक से डेढ़ मिनट तक आपने फ़िश को ग्रेवी के साथ पकाना है यहाँ पे, और ज़्यादा देर नहीं पकाना है। अगर आप ज़्यादा देर फिश के साथ ग्रेवी को पकाएंगे तो फिश यहाँ पे टूट जाएगी और ग्रेवी जो है वो ज़्यादा थिक हो जाएगी। और अगर आपके पास कोकोनट मिल्क हो तो आप ग्रेवी के अंदर थोड़ा सा ना कोकोनट मिल्क डाल सकते हैं। फिश करी में कोकोनट मिल्क का बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो ये हमारी फिश करी बनके तैयार हो चुकी है। अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Okay friends, thank you.